नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सचिन और स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel viral topic में। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूं क्लास 1 से लेकर क्लास 12 तक केंद्रीय विद्यालय में कितनी फीस लगती है, साथ में यहाँ पे किन किन बच्चों को छूट मिलती है। तो दोस्तों पूरा डिटेल में यहाँ पे हम देखने वाले हैं। उससे पहले दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, क्लास 1 के जो एडमिशन फॉर्म है आपके मार्च में भरना स्टार्ट हो जाएंगे। साथ में जो फॉर्म है आपके दोस्तों ऑनलाइन भराते हैं क्लास 1 के, और बाकी बात करें क्लास 2 से लेकर क्लास 12 तो इनका जो प्रोसेस होता है दोस्तों पूरा ऑफलाइन होता है। इसके ऊपर दोस्तों पूरा मैंने अलग से डिटेल में वीडियो बना के रखा, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो दोस्तों आप हमारे चैनल पर जाके वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ जो नीचे लाल कलर से सब्सक्राइब लिखा है उसे आप प्रेस कर दीजिए। साथ में उसके बाजू में एक बेल का आइकन होगा, उसे आप ज़रूर दबाएं, क्योंकि दोस्तों हम लोग केंद्रीय विद्यालय एडमिशन से जुड़े सारे अपडेट अपने चैनल पर डालते हैं। और अगर आपको अपने बच्चे का एडमिशन कराना है केंद्रीय विद्यालय में तो दोस्तों आपको इसकी सारी जानकारी मिलती रहे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, साथ में बेल के आइकन को ज़रूर दबाइए। तो दोस्तों आपके सामने केंद्रीय विद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट खुली हुई है, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ फीस स्ट्रक्चर डला हुआ है। आपको दोस्तों यहाँ पे दिख रहा होगा जो फीस स्ट्रक्चर 1 अप्रैल 2013 का डला हुआ है, क्योंकि दोस्तों अभी जो फीस लगती है यही स्ट्रक्चर को फॉलो करती है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको दिख रहा होगा एडमिशन फ़ी जो कि आपकी 25 रुपये। दोस्तों अगर आप देखेंगे तो किसी भी प्राइवेट स्कूल में आप कंपैरिजन कर लीजिए, जो कि CBSE school होते हैं उनकी जो एडमिशन फ़ी होती है दोस्तों अगर आप बड़े स्कूल को देखेंगे तो 10,000 तो मिनिमम होती है, अगर आप किसी सिटी के स्कूल को कंपेरिजन करते हैं तो। और दोस्तों यहाँ पे आप KV की एडमिशन फ़ीस देख सकते हैं जो कि मात्र 25 रुपये, और ये आपकी सिर्फ वन टाइम लगती है, क्योंकि दोस्तों KV में आपको सारी फैसिलिटी मिलती है। आपका CBSE school है, यहाँ पे स्पोर्ट्स, कल्चर, एजुकेशन सारी एक्टिविटी फॉलो कराई जाती है। उसका दोस्तों बात करते हो री एडमिशन फ़ी जो होती है आपकी 100 रुपये लगती है, अगर किसी कारण से आपका एडमिशन कैंसिल हो जाता है तो। अब दोस्तों बात की जाती है ट्यूशन फ़ी। जो ट्यूशन फ़ी होती है आपकी दोस्तों फर्स्ट क्लास से लेकर 8th class तक, ध्यान से सुनिए, पहली क्लास से लेकर 8th class तक किसी प्रकार की कोई ट्यूशन फ़ी नहीं ली जाती है बच्चों से। उसके बाद दोस्तों मैं आपकी बात कर रहा हूँ 9th और 10th class की जो आपकी फ़ीस है ट्यूशन फ़ी 200 रुपये पर मंथ है। उसके बाद बात करेंगे 11th 12th अगर कॉमर्स के जो बॉयज़ हैं उनकी फ़ीस है 300 रुपये पर मंथ, और 11th 12th की बात करेंगे जो साइंस वाले जो स्टूडेंट रहेंगे उनकी है 400 रुपये पर मंथ। इसका जो कंप्यूटर फ़ी लगती है थर्ड क्लास से लगना शुरू होती है जो कि 100 रुपये पर मंथ रहती है। उसके बाद कंप्यूटर साइंस के जो स्टूडेंट रहते हैं 11वीं 12वीं 11th 12th के, उनके यहाँ पे 150 रुपये पर मंथ लगती है। फिर जो विद्यालय विकास निधि लगती है वो आपकी क्लास 1 से लेकर क्लास 12 तक लगती है 500 रुपये पर मंथ। तो दोस्तों ये पूरा फीस स्ट्रक्चर है, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में नहीं आया होगा। अब दोस्तों मैं आपको पूरा डिटेल में बताता हूँ कि पर मंथ आपको कितनी फीस यहाँ पे देनी पड़ती है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे क्लास 1 और क्लास 2 की, पहली और दूसरी क्लास की। दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सबसे नीचे आप देख सकते हैं विद्यालय विकास निधि क्लास 1 से लेकर 12th 500 रुपये पर मंथ।
मतलब मैं बात कर रहा हूँ क्लास 1 से लेकर क्लास 12 तक की आपकी 500 रुपये पर महीने की फ़ीस, एक महीने की 500 रुपये फ़ीस लगती है। और दोस्तों केंद्रीय विद्यालय की खासियत ये है कि यहाँ पे हर महीने आपको फ़ीस जमा नहीं करनी पड़ती, 3 महीने की एक साथ फ़ीस जमा होती है। मतलब एक साल में आपकी 4 बार फीस जमा होती है, 3 महीने की इकट्ठी फ़ीस जमा होती है। तो क्लास 1 से लेकर क्लास 2 यानी कि क्लास 1 और क्लास 2 की 500 रुपये एक महीने की जोड़ेंगे तो दोस्तों 3 महीने के आपको हो गए 1500 रुपये। तो आपको 1500 रुपये 4 बार आपको जमा करनी पड़ती है, आपको 4 बार जमा करनी पड़ेगी साल में, यानी कि 1500 गुणा 4 आपके 6000 रुपये फीस लगती है एक साल की क्लास 1 और क्लास 2 की। KV में जो भी फीस जमा होती है क्लास 1 से लेकर क्लास 12 तक 3 महीने की इकट्ठी जमा होती है और साल में 4 बार जमा होती है। अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे थर्ड क्लास से। दोस्तों पहले मैं आपको पूरा फीस बता देता हूँ, उसके बाद बताऊंगा कि क्या क्या किन किन को यहाँ पे छूट दी जाती है। अब बात करें हम लोग थर्ड क्लास से लेकर 8th class तक, यानी तीसरी क्लास से लेकर 8वीं क्लास तक। तो तीसरी क्लास से लेकर दोस्तों 8वीं क्लास तक की बात करूँ तो आपके 100 रुपये बढ़ जाते हैं और कुछ नहीं। 100 रुपये काय के बढ़ते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा दोस्तों कंप्यूटर फ़ी। दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कंप्यूटर फ़ी जो कि तीसरी क्लास से लगना शुरू हो जाती है। तो जो तीसरी क्लास से लेकर 8वीं क्लास तक के बच्चे हैं उनकी 1500 रुपये प्लस 300 रुपये, 100 रुपये हर महीने के, इस हिसाब से 3 महीने के हो गए 300 रुपये, तो 1500 300 1800 रुपये। तो दोस्तों थर्ड क्लास से लेकर क्लास 8 तक आपकी 3 महीने की जो फीस है केंद्रीय विद्यालय की वो 1800 यानी कि 1800 रुपये होती है। इसका मतलब देखा जाए तो एक महीने आपका 600 रुपये की पड़ रही है। तो क्लास थर्ड से लेकर क्लास 8 तक आपकी 1800 रुपये पर मंथ यहाँ पे फीस हो गई। अब बात करते हैं दोस्तों 9th class की और 10th class की। तो दोस्तों 9th और 10th class की मैं बात करूँ तो यहाँ पे 200 रुपये आपके अलग से जुड़ जाते हैं। 200 रुपये किस चीज़ के जुड़ते हैं दोस्तों? आप ट्यूशन फ़ी के जुड़ते हैं। पहली क्लास से लेकर 8वीं क्लास तक किसी प्रकार की कोई ट्यूशन फ़ी नहीं लगती है। 9th और 10th में 200 रुपये जुड़ जाते हैं। तो आपके 3 महीने की जो फीस हो जाएगी दोस्तों 2400 रुपये हो जाएगी। तो 9th और 10th class के जो भी दोस्त हैं या जो भी बच्चे हैं उनकी 2400 रुपये फीस लगा करेगी 3 महीने की, यानी कि दोस्तों 800 रुपये पर मंथ यहाँ पे लगती है। उसके बाद दोस्तों बात करें अगर 11th और 12th class की, दोस्तों ये जो सारी फीस मैं बता रहा हूँ आपको बॉयज़ की बता रहा हूँ, गर्ल्स की मैं अभी आगे आपको बताने वाला हूँ। अगर आप कॉमर्स से पढ़ाई कर रहे हैं 11th और 12th तो आपके 2400 रुपये तो 10th तक लग रहे थे और आपके 300 रुपये पर मंथ और लग जाएंगे। 300 रुपये आपके पर मंथ यहाँ पे और जुड़ जाएंगे। तो 2400 प्लस 300 300 300 पर मंथ यानी 2400 900, तो 2400 900 दोस्तों आपके हो जाते हैं यहाँ पे 3300 रुपये आपकी फ़ीस लगती है 3 महीने की। जो कॉमर्स वाले जो बॉयज़ रहेंगे उनकी 3300 रुपये यहाँ पे फ़ीस रहेगी 3 महीने की। अब दोस्तों बात करते हैं 11th और 12th boys की, जो कि आपके साइंस बैकग्राउंड से रहेंगे, मैथ साइंस वाले रहेंगे। तो दोस्तों उनकी 2400 के बाद यहाँ पे 1200 रुपये जुड़ जाएगा, यानी कि 2400 और 1200 आपका हो जाएगा दोस्तों 3600।
तो 11th और 12th में जो साइंस बैकग्राउंड से रहेंगे उनकी 3600 रुपये फीस रहेगी 3 महीने की। तो दोस्तों मैंने आपको क्लास 1 से लेकर क्लास 12 तक पूरी फीस बता दी है। क्लास 1 और 2 की आपकी 1500 रुपये 3 महीने की। क्लास 3 से लेकर क्लास 8 तक की मैंने आपको जैसा कि बताया 1800 रुपये है। क्लास 9 और 10th की आपकी 2400 रुपये। अब दोस्तों मैं आपकी बात करता हूँ गर्ल्स की जो इसमें फ़ीस लगती है कितनी लगती है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर किसी पेरेंट की सिंगल गर्ल चाइल्ड यानी कोई ऐसे पेरेंट्स है जिनकी सिर्फ एक बेटी है, तो दोस्तों जो उनकी फ़ीस लगेगी आपकी पहली क्लास से लेकर 5वीं क्लास तक पूरी फ़ीस लगेगी, लेकिन 6वीं क्लास यानी 6th class से पढ़ाई पूरी फ्री हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, 6th class से लेकर 12th class तक केंद्रीय विद्यालय में अगर आपकी सिंगल बेटी है, सिंगल गर्ल चाइल्ड है, तो उसकी किसी प्रकार की कोई फ़ीस नहीं लगती, फ्री एजुकेशन सरकार द्वारा प्रोवाइड की जाती है। कि अब दोस्तों मैं बता देता हूँ जो ST SC से बिलोंग करते हैं या फिर जो गर्ल्स की जो मैंने आपको फ़ीस नहीं बताई वो मैं आपको दोस्तों यहाँ पे बता रहा हूँ कि यहाँ पर क्या क्या आपको यहाँ पे छूट मिलने वाली है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ जो क्लास 1 से लेकर क्लास 12 तक की जो गर्ल्स रहेंगी, जो सिंगल गर्ल चाइल्ड नहीं है, जिनकी एक बेटी नहीं है या फिर एक बेटा या एक बेटी है, इस तरह का कुछ है, तो 1 से लेकर क्लास 12 तक आपकी जो ट्यूशन फ़ी है वो नहीं लगती है। तो मैं ट्यूशन फ़ी जैसा कि मैंने आपको बताया था क्लास 1 से लेकर क्लास 8 तक तो ट्यूशन फ़ी नहीं लगती है। ट्यूशन फ़ी जो आपकी लगना स्टार्ट होती है स्कूल में वो आपकी 9 से 12 तक लगती है। जैसा कि दोस्तों 9th और 12th में 200 रुपये पर मंथ लगती है, तो लड़कियों की वहाँ पे 200 रुपये नहीं लगेगी। उसके बाद मैंने आपको बताया था 11th और 12th में आपकी कॉमर्स के अलग है, मैथ साइंस के अलग है, तो वह सब यहाँ पे गर्ल्स का नहीं लगता है। और जो ST SC के स्टूडेंट होते हैं उनकी भी ट्यूशन फ़ी नहीं लगती है, यानी कि जो 9th और 10th में आपका 200 रुपये पर मंथ लगता है वो आपका ST SC में नहीं लगता है। और दोस्तों जो एक्स सर्विस मैन है या फिर जो KV के एम्प्लॉई हैं उनकी भी यहाँ पे ट्यूशन फ़ी नहीं लगती है। दोस्तों यहाँ पे पूरा आपका दिया हुआ कि किस किस को यहाँ पे क्या क्या छूट मिलती है। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था जो कि सिंगल गर्ल चाइल्ड है उनकी 6th class से 8th class, sorry <coughs> दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था जो सिंगल गर्ल चाइल्ड है उनकी 6th class से लेकर 12th class तक किसी प्रकार की कोई फीस नहीं लगती। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिखा हुआ है all girls student from class 6 to 12 who happen to be only child of their parent, उनकी दोस्तों यहाँ पे किसी प्रकार की कोई फीस नहीं लगेगी, लेकिन 6th class से नहीं लगेगी, पहली से लेकर 5वीं तक आपको पूरी फीस यहाँ पे जमा करनी पड़ेगी। तो दोस्तों ये पूरा फीस स्ट्रक्चर है। मैं आपको एक बार फिर से आपको शॉर्ट में आपको बता देता हूँ कि आपके बच्चों के यहाँ पे कितनी फ़ीस लगनी है अगर आपके बच्चों का केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन हो जाता है। तो क्लास 1 से लेकर क्लास 12 आपकी 1500 रुपये 3 महीने की, क्लास 3 से लेकर क्लास 8 आपकी 1800 रुपये 3 महीने की, क्लास 9th और 10th 2400 रुपये 3 महीने की। उसके बाद 11th और 12th आप यहाँ पे कॉमर्स, फिर आपका साइंस के आप अलग अलग जोड़ सकते हैं। और दोस्तों क्लास 1 से लेकर क्लास 8 तक जो गर्ल्स की फ़ीस है, जैसा कि मैंने बॉयज़ की बताई, और गर्ल्स और बॉयज़ की दोनों बराबर है, लेकिन क्लास 9 से लेकर क्लास 12 तक गर्ल्स की यहाँ पे ट्यूशन फ़ी नहीं लगती। तो दोस्तों ये पूरा फीस स्ट्रक्चर आपकी मात्र 25 रुपये लगेगी एडमिशन फ़ी। और दोस्तों जब आप फॉर्म भरेंगे ऑनलाइन तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। चाहे तो आप अपने घर से अपने मोबाइल या लैपटॉप से भर सकते हैं या फिर किसी इंटरनेट कैफ़े से जाएंगे तो दोस्तों जो उनका चार्ज होता है 50 रुपये 100 रुपये जितना भी वो लोग लेते हैं उतना आपका चार्ज लेंगे। और दोस्तों class 1 के जो एडमिशन स्टार्ट होने हैं आपके मार्च के पहले वीक में स्टार्ट हो जाएंगे। तो जैसे ही फॉर्म भरना स्टार्ट होंगे मैं आपको पूरी जानकारी दे दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, साथ में बेल के आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि जैसे दोस्तों इसके फॉर्म भरना स्टार्ट हो आपको इसकी जानकारी मिल जाए। और क्लास सेकंड से लेकर क्लास 12 तक के जो एडमिशन होते हैं उसका सबकी अलग अलग डेट होती है। जैसे उनकी डेट आती है वैसे जो इनकी डेट आनी है दोस्तों आपका जो अप्रैल का फर्स्ट वीक है आपके सेकंड क्लास से लेकर 8th class के तो फॉर्म भरना उस समय स्टार्ट हो जाएंगे। और सेकंड क्लास से लेकर 8th class तक किसी प्रकार का कोई एग्ज़ाम नहीं होता है। आपका जो एडमिशन होता है लॉटरी बेसिस पे होता है। फर्स्ट से लेकर 8th class तक का आपको जो एडमिशन होता है लॉटरी के बेसिस पे होता है। जो एंट्रेंस टेस्ट होता है दोस्तों 9th class से स्टार्ट होते हैं। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो और इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दोस्तों हम मोटिवेट हों और ज़्यादा से ज़्यादा आपको KV admission की इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते रहें। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, thank you so much.